बड़ी खबर, गिरफ्तारी के बाद ईडी दफ्तर लाए गए केजरीवाल। आरएमएल डॉक्टर्स की टीम ने कल मेडिकल चेकअप किया था। केजरीवाल को ईडी के लॉकअप में रखा गया है। ग्राउंड फ्लोर पर अरविंद केजरीवाल को ईडी के लॉकअप में बंद करके रखा गया है और आज एक बार फिर से उनका मेडिकल होगा। तो अरविंद केजरीवाल का आज फिर से मेडिकल किया जाएगा दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश करने से पहले। केजरीवाल पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी सुबह साढ़े दस बजे। एक बड़ी खबर, आपने केजरीवाल की गिरफ्तारी को चुनौती दी है। दो अलग अलग मामले दो अदालतों में, एक तरफ अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी को चैलेंज किया गया है सुप्रीम कोर्ट में, ये केस लिस्ट किया गया है। सुबह साढ़े दस बजे देश की सर्वोच्च अदालत यानी सुप्रीम कोर्ट में यह मामला सुना जाएगा। और दूसरा केस जो है वो राउज एवेन्यू कोर्ट में जहां अरविंद केजरीवाल को पेश किया जाएगा, वहां पर भी अरविंद केजरीवाल की लीगल टीम इस बात का विरोध करेगी ईडी रिमांड की। और न्यूज रूम से हमारे साथ सहयोगी रंजना लाइव कनेक्ट हैं। रंजना, किन सवालों का सामना करना पड़ सकता है और ये जो दोनों मामले अलग अलग अदालतों में हैं वो अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी के भविष्य के लिए कितने हैं?
बिल्कुल, देखिए ये तो अब आने वाला वक्त बताएगा, क्योंकि जिस तरह से शराब नीति मामले में अरविंद केजरीवाल पर शिकंजा कसता जा रहा है, उसकी तस्वीरें लगातार Bharat 24 एक्सक्लूसिवली दर्शकों को दिखा रहे हैं। देखिए बीते दिन ये बड़ी खबर आई, ब्रेकिंग न्यूज सामने आई कि शराब नीति मामले में ईडी जांच वारंट और दसवां समन लेकर अरविंद केजरीवाल के घर पहुंचती है। दो घंटे की पूछताछ के बाद नौ बजे अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी हो जाती है। अब इस पूरे मामले के सामने आने के बाद गिरफ्तारी को लेकर आपकी तरफ से सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई है, जिसे लेकर साढ़े दस बजे सुनवाई होगी। तो साथ ही साथ ये भी अपडेट अपने दर्शकों को बताते चले कि दस बजे राउज एवेन्यू कोर्ट में भी आज इस पूरे मामले को सुनवाई होने वाली है लेकर, और ईडी अरविंद केजरीवाल को लेकर आपको बताते चले कि रिमांड मांगेगी। हालांकि अब देखिए जिस तरह से अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी हुई है, आगामी लोकसभा चुनाव है और उससे पहले ये गिरफ्तारी कई सवाल भी उठा रहे, लेकिन जिस तरह से तस्वीरें निकलकर सामने आ रही, देखिए पूरे देश भर में अब आप नेताओं की तरफ से प्रदर्शन किया जाएगा। हालांकि साढ़े दस बजे सुनवाई होती तो ये देखने वाली बात होगी, महत्वपूर्ण बात होगी कि क्या अरविंद केजरीवाल को राहत मिलती है, क्या उनकी मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आती है। दूसरी तरफ देखिए साढ़े दस बजे के वक्त ये सुनवाई की तो दस बजे बीजेपी मुख्यालय के बाहर आपके कार्यकर्ताओं का प्रदर्शन देखने को मिलेगा और आपके कार्यकर्ता बीते रात से ही अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद से ही लगातार प्रदर्शन करते जा रहे कर रहे हैं और वो तस्वीरें लगातार आप देख रहे हैं। आपको ये भी जानकारी देते चले कि शराब नीति मामले में जिस तरह से दो घंटे की पूछताछ के बाद अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी हुई है, तो वहीं इस पूरे मामले में देखिए तेरह महीने पहले पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया और छह महीने पहले संजय इस पूरे मामले को लेकर गिरफ्तार किए गए हैं। और लगातार ये देखिए अपडेट हम अपने दर्शकों को पहुंचा रहे कि किस तरह से इस पूरे खबर के सामने आने के बाद लगातार आपके कार्यकर्ता प्रदर्शन कर रहे हैं। हालांकि देखने वाली बात होगी जो साढ़े दस बजे सुनवाई होती है तो क्या अरविंद केजरीवाल को राहत मिलती है या नहीं। आयुष।
कितना अहम होगा, एक तरफ लोकसभा चुनाव, दूसरी तरफ विपक्ष इससे एक मुद्दा बनाने की कोशिश भी कर रहा है। रंजना, राजनीतिक लाभ और नुकसान का मुद्दा भी यहां पर दिख रहा है।
अब बिल्कुल देखिए, लगातार बयान हम सुन रहे हैं इस पूरे मामले को लेकर। आप नेता और आतिशी का बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि अरविंद केजरीवाल, बड़ा बयान उन्होंने दिया था बीते दिन कि अरविंद केजरीवाल मुख्यमंत्री हैं, वो रहेंगे, अरविंद केजरीवाल एक विचार हैं। अब इस पूरे मामले को लेकर अगर हम बात बीजेपी करेंगे तो बीजेपी लगातार अरविंद केजरीवाल को लेकर हम बयान सुन रहे हैं कि किस तरह से वो बयान दे रहे हैं, घेर रहे हैं। उन्होंने कहा कि जो उन्होंने कर्म किया उसका फल मिल रहा है, यानी कि अरविंद केजरीवाल शराब नीति के मामले को लेकर लगातार जिस तरह से उन्होंने जो ये घोटाला हुआ उसे लेकर लगातार घेर रहे हैं। हालांकि देखिए आगामी लोकसभा चुनाव है और उसके मद्देनजर अब ये काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि देखिए चुनाव आयोग की तरफ से तारीख की घोषणा सामने आ चुकी है, तमाम जो पार्टियां पूरी तरह से तैयारियों में जुट गई है। लेकिन इसी बीच अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी और उसके बाद पूरे देश भर में आप कार्यकर्ताओं का प्रदर्शन भी देखने को मिल रहा है। अगर आज की बात करें तो देखिए दिल्ली में जगह जगह सुरक्षा व्यवस्था सख्त कर दिया गया है, क्योंकि आपके कार्यकर्ता लगातार अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद प्रदर्शन कर रहे हैं। हालांकि अब इसे एक चुनावी मुद्दा भी देखिए बनाने की कोशिश लगातार आपकी तरफ से, क्योंकि लोकसभा चुनाव है और उससे पहले आपके जो कार्यकर्ता हैं वो इसे लेकर सरकार को घेर रहे हैं। और बीते दिन की तस्वीर हम अपनी स्क्रीन पर भी दिखा रहे हैं दर्शकों को कि किस तरह से वहां पर भारी पुलिस फोर्स की तैनाती की गई है और आपके कार्यकर्ता लगातार वहां पर विरोध प्रदर्शन करते हुए नजर आए। हालांकि बीजेपी केजरीवाल पर हमलावर है। आयुष,
रंजना, क्या राहत मिलने की गुंजाइश दिख रही है? दो अदालतों से उम्मीद आम आदमी पार्टी को, एक तरफ राउज एवेन्यू कोर्ट में ही जब ईडी की टीम रिमांड की मांग करेगी, वहां पर लीगल टीम जो आपकी है वो इस रिमांड का विरोध दर्ज कराएगी।
हम्म
दूसरी तरफ जो गिरफ्तारी हुई है उसको भी चैलेंज किया गया है सुप्रीम कोर्ट में, तो राहत की गुंजाइश कितनी?
अब बिल्कुल देखिए साढ़े दस बजे सुनवाई होती है और ये काफ़ी महत्वपूर्ण होगा कि सुप्रीम कोर्ट से राहत मिलती है कि नहीं, क्योंकि देखिए जिस तरह से अरविंद केजरीवाल नौ समन उनको भेजा गया लेकिन वो पेश नहीं हुए और अरविंद केजरीवाल इसे लेकर हाई कोर्ट भी पहुंचे थे कि उनकी ये अरविंद केजरीवाल ने ये कहा था कि वो पेशी के पेशी के लिए जाएंगे, वो ईडी के सवाल का जवाब देंगे, लेकिन गिरफ्तारी पर रोक की जाए। हालांकि देखिए हाई कोर्ट से राहत नहीं मिली और उन्हें वहां से भी झटका लगा और अब देखिए ये पूरा मामला कैसे बढ़ता है। आ, कल की बात करें, गुरुवार की बात करें तो ईडी की टीम वहां पर पहुंचती है, दसवां समन लेकर और सर्च वारंट लेकर पहुंचती है और जांच पड़ताल की जाती है। कई आ, अगर बात करें तो कई डॉक्यूमेंट्स वहां पे जब्त किए गए हैं। और देखिए आज की अगर बात करें तो साढ़े दस बजे ये सुनवाई होगी और सुनवाई काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि बीते दिन अगर हम आ, आप मंत्री का बयान सुने, आतिशी का बयान सुने तो उन्होंने कहा कि फ़ौरन इसे लेकर हमने अपील दायर कर दी है और राहत की उम्मीद है और जल्द सुनवाई की भी बात उन्होंने कही थी। हालांकि देखना होगा कि साढ़े दस बजे जब सुनवाई होती है तो क्या केजरीवाल को राहत मिलती है। और ये भी बयान आपने सुना था कि केजरीवाल जेल से ही आ, सरकार चलाएंगे। तो काफ़ी ज़्यादा ये महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि देखिए मैंने पहले भी इसका जिक्र किया, आगामी लोकसभा चुनाव है और उससे पहले जिस तरह से ये पूरा प्रकरण हो रहा है तो कई तमाम सवाल खड़े कर रहा है। आज पूरे देश भर में आप कार्यकर्ताओं ने जोरदार प्रदर्शन का ऐलान कर दिया है। इसके मद्देनजर पुलिस प्रशासन की टीम को डिप्लॉय किया गया कि ताकि कोई किसी तरह का कोई प्रदर्शन हावी ना हो और इसे लेकर पुलिस भी पूरी तरह से तैयार है। साथ ही साथ देखिए किस तरह से बीजेपी मुख्यालय के बाहर भी आपके कार्यकर्ताओं का जमावड़ा है और वहां पर भी दस बजे के करीब का वक्त दिया गया है कि प्रदर्शन होता हुआ नजर आएगा। और साथ ही साथ ये भी कि आज राउज एवेन्यू कोर्ट में इस पूरे मामले को लेकर सुनवाई होने वाली है और वहां पर ईडी की टीम केजरीवाल को लेकर रिमांड मांगी की पूछताछ लगातार की जा रही है। हालांकि मेडिकल टेस्ट भी अभी थोड़ी देर में अरविंद केजरीवाल का होने वाला है, उसके बाद कोर्ट में पेशी होगी और साढ़े दस बजे सुप्रीम कोर्ट में अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी को लेकर उसे चुनौती दी गई है और वहां पर सुनवाई क्या होती है कितना और काफी ज्यादा ये महत्वपूर्ण भी हो जाता है सुनवाई। लेकिन सवाल यही है कि क्या अरविंद केजरीवाल को वहां पर राहत मिलती है? अगर राहत मिलती है तो ये बहुत अच्छी बात होगी और क्या देखना होगा कि क्या ये मुसीबत अरविंद केजरीवाल की बढ़ती आयुष।
एक साल के अंदर उप मुख्यमंत्री से लेकर मुख्यमंत्री तक की गिरफ्तारी। रंजना, कैसे आम आदमी पार्टी के तमाम नेता इस लिकर पॉलिसी के चलते, मनी लॉन्ड्रिंग केस के चलते जेल चलते गए? क्या टाइमलाइन इसकी रही, अगर दर्शकों को आप बताएं।
बिल्कुल, देखिए पहले भी मैंने इसका जिक्र किया कि इस पूरे मामले में जैसे बीते दिन बड़ी खबर सामने आती है कि ईडी की टीम अरविंद केजरीवाल के घर पहुंचती है दसवां समन लेकर और सर्च वारंट लेकर। देखिए नौ समन के बाद भी अरविंद केजरीवाल पेशी नहीं हुए शराब नीति के मामले में। तेरह महीने पहले इसी पूरे मामले में पूछताछ के बाद वो तस्वीरें अपने दर्शकों को याद होगी कि किस तरह से लंबी पूछताछ के बाद मनीष सिसोदिया को, पूर्व डिप्टी सीएम को वहां से गिरफ्तार किया गया तेरह महीने पहले और उसके बाद छह महीने बाद इस पूरे मामले को लेकर लगातार आपके नेताओं पर शिकंजा कसता जा रहा है। देखिए बीते दिन जो जानकारी सामने आई किस तरह से के कविता की गिरफ्तारी हुई और अरविंद केजरीवाल से भी इसे लेकर सवाल जवाब किया गया कि के कविता को लेकर, इस शराब नीति को लेकर उनसे भी सवाल जवाब किया गया। हालांकि कल करीब दो घंटे की लंबी पूछताछ के बाद अरविंद केजरीवाल की भी नौ बजे के करीब गिरफ्तारी हो जाती है और पूरे देश में देखिए आप कार्यकर्ताओं की नाराजगी यहां पर नजर आती है। लेकिन देखिए आपके अगर बात की जाए तो लगातार आप जो है वो बीजेपी को घेर रही है। ये आपके नेताओं का बयान सामने आता है कि बीजेपी ने ईडी सीबीआई को खरीद लिया है और इसी के सहारे चुनाव जीत रही है। ये बयान लगातार जो है विपक्ष दे रहे हैं। हालांकि अब देखिए
लेकिन इसका रंजना असर कितना पड़ेगा आम आदमी पार्टी की छवि पर, अरविंद केजरीवाल की छवि पर, कि जिस करप्शन के मुद्दे को लेकर उन्होंने पॉलिटिक्स शुरू की, उसी करप्शन के मुद्दे पर उनके सबसे बड़े चेहरे को जेल जाना पड़ रहा है।
हम्म
राजनीतिक असर छवि को लेकर कितनी?
अब बिल्कुल आयुष, देखिए ये तो जनता तय करेगी, हम तो प्रतिक्रियाएं बता रहे हैं, लेकिन जनता इसलिए तय करेगी क्योंकि आगे आगामी लोकसभा चुनाव है और उससे पहले ये गिरफ्तारी। लेकिन आपके नेताओं की बात करें, मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की बात करें तो वो बिल्कुल आश्वस्त नजर आते हैं, वो बिल्कुल कॉन्फिडेंट नजर आते हैं कि नहीं, हमारे तरफ से ऐसे कोई घोटाले हुए ही नहीं हैं। ये बीजेपी लगातार अपने आप को, उन्होंने कुछ काम नहीं किया है और इसे चुनावी मुद्दा बनाने की कोशिश की जा रही है और इसी को लेकर वो चुनावी मैदान में उतर रही है। हम काम कर रहे हैं इसलिए हमें रोका जा रहा है, ये आपके नेताओं के अरविंद केजरीवाल का ये बयान सामने आ रहा है। लेकिन हालांकि इंतजार करना होगा, महत्वपूर्ण ये हो जाता है कि सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई आज होती तो क्या अरविंद केजरीवाल को राहत मिलती है।
सबसे बड़ा सवाल, क्या राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप के बीच इसका लोकसभा चुनाव पर भी असर होगा? और अगर अरविंद केजरीवाल को राहत नहीं मिलती, जो हमने पैटर्न देखा है, चाहे मनीष सिसोदिया की बात की जाए, जब से गिरफ्तार हुए एक साल हो गया, उनको जेल से बाहर आने का मौका नहीं मिला। सत्येंद्र जैन अब तक जमानत नहीं हासिल कर पाए हैं। संजय सिंह को भी लगभग छह महीने से ज्यादा का वक्त जेल में हो चुका है। उसी मुद्दे को लेकर, उसी मामले को लेकर अगर अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार किया गया है और कानूनी तौर से उन्हें राहत नहीं मिलती है, तो लोकसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी, जो कि राष्ट्रीय पार्टी है, उसके राजनीतिक प्रचार प्रसार और इस चुनाव के रिजल्ट्स को लेकर आम आदमी पार्टी के लिए कितना नुकसान हो सकता है?
और जाहिर तौर पर देखिए, अगर केजरीवाल की गिरफ्तारी पर रोक नहीं लगती, यानी कि सुप्रीम कोर्ट से केजरीवाल को राहत नहीं मिलती है, तो ये कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी के लिए मुसीबत हो सकता है। हालांकि तमाम जो मंत्री हैं आपके, वो बिल्कुल आश्वस्त नजर आ रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही हो जाता है कि सुनवाई में क्या अरविंद केजरीवाल को राहत मिलती है या नहीं, क्योंकि देखिए अरविंद केजरीवाल ने पहले भी ये कहा था, उनका ये बयान सामने आया था कि जब वो पेश होने के लिए तैयार हैं, ईडी के समन का जवाब देने के लिए तैयार हैं, लेकिन वो पेश तब होंगे जब उनकी गिरफ्तारी की रोक, यानी कि गिरफ्तारी उनकी नहीं होती है तो वो पेश होते हैं। लेकिन जाहिर तौर पर अगर गिरफ्तार इस पूरे मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट से राहत नहीं मिलती है, राउज एवेन्यू कोर्ट में भी इस पूरे मामले को लेकर आज सुनवाई होगी, रिमांड मांगी जाएगी, अगर राहत नहीं मिलती है, आगामी लोकसभा लोकसभा चुनाव होने वाला है और उसके मद्देनजर आम आदमी पार्टी के अगर मुखिया जेल में बंद रहेंगे तो ये कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी को बड़ा नुकसान हो सकता है। आयुष।
साथ ही रंजना, ये लगातार दिल्ली के तमाम नेताओं की तरफ से, आम आदमी पार्टी के नेता लगातार इस बात को पिच कर रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल जेल से ही सरकार चलाएंगे। क्या ये मुमकिन है और साथ ही इसके क्या फायदे नुकसान हो सकते हैं?
बिल्कुल, देखिए बीते दिन ही ये बयान सामने आया था और ये कहा गया था कि अरविंद केजरीवाल जेल से ही आ, सरकार चलाएंगे। और आ, मैंने पहले भी इसका जिक्र किया कि आपके जो नेता हैं ये इसे लेकर पूरी तरह से आश्वस्त है, वो कॉन्फिडेंट है, वो कि ये कहते हैं कि नहीं ऐसा कुछ हुआ नहीं है। अरविंद केजरीवाल की अगर बात की जाए तो वो आ, इस पूरे घोटाले को लेकर उन्हें फंसाया जा रहा है और बीजेपी अगर है तो इसे लेकर चुनावी मुद्दा बनाकर चुनावी मैदान में उतरने की कोशिश कर रही है और बार बार इस घोटाले को लेकर लगातार जो है वो उस अरविंद केजरीवाल को घेरा जा रहा है।
जी बिल्कुल रंजना।
आयुष।